In Excel there is option called find replace and go to. ठीक है दोस्तों, ये ऑप्शन uh, बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा है एक्सेल वर्कशीट के अंदर, जो हमारा टाइम बहुत बचाता है, राइट। ये डमी सा डेटा है मेरे पास, यहाँ पे मैं आपको वही तीन चीज़ें दिखाने वाला हूँ, find, replace and go to option. ठीक है, इन डिटेल में हम देखेंगे यहाँ पे ये ऑप्शन आपको कहाँ पे मिलेगा। होम रिबन टैब में आप जाओगे तो यहाँ पे एंड में find, replace and go to option आपको मिल जाएगा। ये डमी सा डेटा है दोस्तों मेरे पास। अब मुझे सपोज कुछ वर्ड FIND करना है तो मैं कंट्रोल एफ प्रेस करूंगा, ठीक है, कीबोर्ड की से, या फिर मुझे यहाँ पे होम में जाने के बाद FIND पे क्लिक करना है। दोस्तों शॉर्टकट कीज के लिए मैंने वीडियो पहले बना रखी है एक्सेल की, एंड then यहाँ पे क्विक हैक्स भी मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। FIND में मुझे अगर सपोज कुछ वर्ड FIND करना है या फिर मेरे पास लार्ज डेटा सेट है उसमें से मुझे पर्टिकुलर वैल्यू को सर्च करना है उसके अंदर, तो मैं सर्च करूंगा। सपोज मुझे सेल्स सर्च करना है इसके अंदर, तो मैं FIND पे क्लिक करूंगा तो ऑटोमेटिकली मुझे सेल्स पे शो करेगा। ठीक है, एंड then यहाँ पे अगर आप देखोगे जो REPLACE ऑप्शन है, सेम ऑप्शन है, कंट्रोल एफ प्रेस करने के बाद REPLACE. ठीक है, मुझे सेल्स के अलावा कुछ और चाहिए यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा अकाउंट्स। ठीक है, जो वैल्यू है मेरे पास यहाँ पे find what, find means this will find the, ये पर्टिकुलर वैल्यू को सर्च करेगा and then replace with the so and so thing. ठीक है, तो मुझे ये REPLACE करके दे देगा दोस्तों यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे तो ये चेंज हो जाएगा ऑटोमेटिकली। ठीक है, अभी आप देखोगे तो सेल्स मेरे पास एक ही है, एंड then replace करने के लिए अगर REPLACE ऑल करता हूँ दोस्तों तो जहाँ जहाँ पे वो सेल्स कंटेंट अवेलेबल है वहाँ पे REPLACE हो जाएगा। ठीक है, कंट्रोल जेड दे रहा हूँ। आते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, GOTO, राइट। तो GOTO ओपन करने के लिए दोस्तों क्या करना होता है, कंट्रोल जी प्रेस करना है हमें, हमें कीबोर्ड की से। अब ये वर्क कैसे करता है ऑप्शन, राइट। तो पहले हमें करना है ये जो सिलेक्शन है, सपोज मुझे डेजिग्नेशन वाइज पर्टिकुलर रेंज को सिलेक्ट करके सेट करके रखना है ताकि मुझे दिक्कत ना हो इन फ्यूचर जो पर्टिकुलर एम्प्लॉयज है मुझे वो फिल्टर मारने के लिए, राइट। तो अभी देखो जैसे कि मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ एंड then इसे मुझे ऐड करना है। ठीक है, एक पर्टिकुलर नेम देता हूँ मैं इसे, बैक ऑफिस। अब हर टाइम मैं एम्प्लॉयज़ के नाम याद नहीं रख सकता हूँ, राइट, क्योंकि डेटा सेट्स मेरे पास ज़्यादा रहेगा, तो मुझे डेजिग्नेशन वाइज याद रखना है कि वो पर्टिकुलर बंदे का या फिर बंदा या फिर बंदी जो कोई है वहाँ पे अवेलेबल है तो उनका डेजिग्नेशन वहाँ पे क्या है, उनका नाम क्या है, एंड then जून जुलाई का डेटा सेट उनका जो अवेलेबल है हमारे वर्कशीट के अंदर, करेक्ट। तो मैं यहाँ पे देता हूँ परचेस, which is already there, ठीक है। ऑपरेशंस नहीं है एडेड, तो मैं ऑपरेशंस भी इसमें ऐड कर देता हूँ, ठीक है। ये मैंने ऐड करा। ऐड करने के बाद दोस्तों मुझे कंट्रोल जी पे प्रेस करना है कीबोर्ड की से, और इधर यहाँ पे FIND और REPLACE में जाने के बाद GOTO पे क्लिक करो। जैसे मैं क्लिक करूँगा, आप नेम कुछ भी दे सकते हो, मैं नेम पे क्लिक करता हूँ तो ऑटोमेटिकली वो सिलेक्ट हो जाएगा रेंज, या फिर MIS पे क्लिक करता हूँ तो ये MIS मुझे डेटा शो करेगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो सीरीज में दोस्तों हम देखेंगे GOTO स्पेशल। अगर आप GOTO में जाओगे, यहाँ पे ऑप्शन जो है स्पेशल, राइट, ये हम यहाँ पे कवर करेंगे। सो बने रहिए मेरे साथ DiscoverTalentPresents में। और हाँ दोस्तों, अगर आपने वीडियो मेरी सब्सक्राइब नहीं करी हो अभी तक तो I would recommend please subscribe my channel.